कोई समस्य नहीं है काट कर जनरेटर से कार किया जा रहा है दूसरी मंजल पिल्डिंग पूरी तरह से जड़ जड़ हो चुकी है ऐसे में यहां कारे रत करमचारी जान हतेली पर रखकर कारे करने को मजबूर है झाल कारे जान है है खुर्दी आश अशचा हो जाश जाश है मेरिया कर्वियों से बात करते हुए मारक प्रकाश करमचारी संके अध्यक्ष आशोक कुमार पाठक वा करमचारी जेपी कुछवाह ने बताया हम लोगा कार्याले इसी बीडिंग में है पीछे और सुपरवाइजर भी हमारे हैं बैठते हैं पूरी बीडिंग जर जर हो गई है लगबग तीन साल से यही इस्तिती है इसको मुख्य व्यंता से भी दिखाया गया उन्होंने आस्वासन दिया था कि चोध हमें बित्ते में इसको डाल देते हैं ठीक करा दिया जागा उसके बाद नगरायक महुदा को भी दिखाया गया लेकिन अभी तक इस पर संचित कोई कारवाई नहीं की गई और बिल्डिंग की सिटी है कि कभी भी कोई अप्रिय घटना हो सकती है करमचारी दव के मर सकते हैं और ये अंदेखी बहुत भारी पढ़ सकता है लेकिन विभाग इस पर ध्यान नहीं दे रहा है हम लोग बार बार आगरा भी किये कई अधिकारियों से अपने बड़े अधिकारियों से कहा गया कि इस पर भी से ध्यान दे करके इसको ठीक कराया जा इसके गिरने से पूरे जलकल परिसर का ये जलकल के नीचे का आफिस जो है वो भी द्वस्त हो जाएगा जलकल के अधिकारी करमचारी सब नीचे काम करते हैं लेकिन अभी तक इस पर ध्यान नहीं दिया गया है और इस स्थिती आप देख रहे हैं आपके सामने पूरी बिल्डिंग द्वर्ट हो गई है ये बिल्डिंग तो लगबग बहुत पुरानी है हम लोग 30-32 साल के लगबग हुआ भवान पूरा जर-जर है पिछले साल भी अब लोग नजराय से और पुरसे जल से कहा गया है लेकिन अभी तक पुछित का रियास रखाव नहीं हुआ उसके जारा पूरा बिल्डिंग जर-जर है देखिये पूरा हर मतलब कमरे में लाइट उतर रहा है करंट आ रहा है पूरा तृणी जर-जर डर किडिने का संभावना हो भी वी le dh a भी मंचीलि contrattar정 का वेकिन अब सह वहीं पॅन मैंची में 2 मंचीलिग जर-जर पानी चुरा उपर हिर NASSq पूरा दंगा बड़ा है किसी अधिकारी ने सग्याल लिया कि एक बार एक देश हाओ आए थे नापने पर अभी तक फिर उसमिजर नहीं आए एक बार यहां पर गाटर भी आया था तिन चार गटा रखा हुआ था वो गाटर ठीकार पता नहीं क्यों उठा लेगी है क्यों करे बाट रहे हैं कभी बाहर खड़े हो रहें कभी आखड़े हो रहें लेगा बैटने उटा लग रहा है शुक्रबाद